फाइनल की जंग, सबसे बड़ी कवरेज सिर्फ India News पर। बड़ी खबर के साथ शुरुआत कर लेते हैं। आज T20 worldcup में भारत और इंग्लैंड के बीच सेमीफाइनल मुकाबला है। जी हां, सेमीफाइनल में भारत और इंग्लैंड की भिड़ंत होगी। इंग्लैंड को हराने के लिए रोहित की ब्रिगेड पूरी तरीके से तैयार है। गयाना के प्रोविडेंस स्टेडियम में यह मुकाबला खेला जाएगा। आज रात भारतीय समयानुसार 8 बजे भारत इंग्लैंड में ये महामुकाबला होने वाला है। जो जानकारी हम आपके सामने रख रहे हैं, ये जानकारी धड़कन की तरह लोगों के दिलों में इस वक्त है, क्योंकि बड़ी तादाद में भारतीय क्रिकेट फैंस आज रात 8 बजने का इंतजार कर रहे हैं और इंतजार करते ही वो देखना चाहते हैं कि रोहित की ब्रिगेड चौके छक्कों की बरसात किस तरीके से करती है। तो इसी के साथ ग्राफिक्स के जरिए भी जान लेते हैं भारत वर्सेस इंग्लैंड में क्या स्थिति है, आंकड़े क्या कहते हैं। कुल मैच 23 हुए, भारत ने 12 मैच जीते और इंग्लैंड जीता 11, यानी नेक टू नेक लड़ाई है। एक मैच से भारत लीड कर रहा है कुल टी ट्वेंटी मैचेस में। लेकिन T20 worldcup में क्या हालत है वो भी जान लेते हैं। कुल मैच 4 हुए, भारत ने जीते 2, इंग्लैंड ने जीते 2, यानी मामला कांटे का है। दोनों ही टीमों के बीच में थोड़ी सी 19-20 भी पूरा फर्क नहीं कहा जाएगा। लेकिन सेमीफाइनल में भारत इंग्लैंड की भिड़ंत के बारे में भी जान लेते हैं। T20 worldcup में भारत इंग्लैंड के बीच मुकाबला, सेमीफाइनल में हो रही है ये भिड़ंत। T20 worldcup 2022 के सेमीफाइनल में इंग्लैंड ने भारत को हरा दिया था। सेमीफाइनल मुकाबले में इंग्लैंड ने भारत को 10 विकेट से हराया था। इंग्लैंड से बदले के लिए रोहित ब्रिगेड ने कमर कसी हुई है। उसी सेमीफाइनल का इस सेमीफाइनल में हिसाब चुकता करना है। टीम इंडिया इंग्लैंड को हराकर उस बदले को सामने पूरा करना चाहेगी। शशि काला मेरे साथ इस वक्त जुड़ गए हैं, क्रिकेट कोच, ज्यादा जानकारी के साथ। शशि जी, पहला मैच हो चुका है, South Africa ने खुद को फाइनल में पहुंचा लिया है। अब भारत और इंग्लैंड आमने सामने हैं और ये नॉकआउट स्टेज आ चुकी है। अब जो बाहर हुआ तो वो बाहर ही हो गया। आज तक
है ये टीम बहुत ज्यादा आत्मविश्वास लबरेज है, बैटिंग काफी लंबी है, बैटिंग में गहराई है, बॉलर्स बहुत अच्छा कर रहे हैं, फील्डर्स बहुत अच्छा कर रहे हैं। और ये गयाना, गयाना का ग्राउंड है, इसकी जो बाउंड्री लाइन है वो काफी लंबी है, छोटी नहीं है, तो स्पिनर्स हमारे काफी अच्छा करेंगे। आपने देखा होगा अफगानिस्तान ने इसी ग्राउंड पे न्यूजीलैंड को बड़ी वन साइडेड मैच में हरा दिया था, वन साइडेड हरा दिया था।
हम्म
लेकिन हमें आदिल राशिद से, मोइन अली से, दोनों स्पिनर हैं, इनसे बच के रहना होगा। साथ ही साथ जोफ्रा आर्चर ने जो पिछली बार बॉल डाला पिछले मैच में, बहुत ही शानदार बॉल डाला था और उनको टीम में डाला गया था।
हम्म
बहुत अच्छे ऑलराउंडर हैं वो, फील्डर बहुत अच्छे हैं, उनसे बच के रहना होगा। साथ ही साथ जो उनके कप्तान हैं बहुत ही चालाक हैं और बहुत अच्छी फॉर्म में हैं हमारे जोस बटलर, तो जोस बटलर से भी बच के रहना होगा, उनकी विकेट जल्दी से जल्दी प्राप्त करनी होगी। अगर हमने ऐसा कर पाए तो मैच हम काफी आसानी से जीत जाएंगे।
ऐसा कर पाए तो मैच हम काफी आसानी से जीत पाएंगे, लेकिन तैयारी तो साउथ अफ्रीका ने भी करके रखी होगी। जैसे आप बता रहे हैं भारतीय टीम को किन चीजों से संभल कर रहने की जरूरत है। जाहिर सी बात है कि साउथ अफ्रीका की टीम ने भी भारत में मोहरे तलाश लिए होंगे कि इन मोहरों को जल्दी मात देनी है, अगर दे दी तो ये मैच हमारे हाथ में। भारत के वो कौन से किरदार हैं जो भारत के लिए अहम रोल निभाने वाले हैं?
rohit sharma विराट की जोड़ी तो है ही, हालांकि विराट का बल्ला भी चला नहीं है, शांत है, लेकिन वो बड़े मैच के खिलाड़ी हैं, वो बड़े मैच के लिए शांत बैठे हैं और आज निसंदेह वो अच्छा खेलेंगे। विराट कोहली और rohit sharma, rohit sharma ने तो प्रूव कर दिया पिछले मैच में, बहुत ही शानदार बैटिंग की। इसके अलावा जो हमारी बैटिंग की गहराई है, बैटिंग बहुत अच्छी चल रही है। आउट होने के बाद परवाह नहीं की जाती, एवरेज पे ध्यान दिया जाता है, रन रेट उसी हिसाब से बरकरार रखना होता है और वही रख रहे हैं। कोच की भी रणनीति है, कप्तान की रणनीति है, पूरी टीम की, पूरी टीम एक होकर खेल रही है।
पूरी टीम एक होकर खेलेगी। ये ये सेमीफाइनल स्टेज, क्या आपको लगता है कि ये प्रेशर माउंट करने वाला एक स्टेज आ जाता है? यहां पर कई बार कुछ देर के लिए, कुछ दो तीन ओवर ही अगर आपके खिलाफ निकल जाएं, आपके फायदे के निकल जाएं, तो बॉडी लैंग्वेज बदलती है।
निसंदेह जो बॉडी लैंग्वेज है वो चेंज हो जाती है। अगर दो तीन ओवर अच्छे निकल जाएं विरोधी टीम के या हमारे निकल जाएं तो उन पे प्रेशर आ जाता है। वर्ल्ड क्रिकेट में प्रेशर हैंडल करने में ऑस्ट्रेलिया को कोई जवाब नहीं है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन दूसरी टीम, अगर मेरी व्यक्तिगत राय लेंगे तो दूसरी टीम माइंड गेम में और जो मेंटली जो बहुत ही मैच्योर है वो भारतीय टीम है, क्योंकि बहुत अच्छे से ये खेलती आ रही है लगातार। और जो इनको कहा गया है, जो टीम जो सोच रही है, जो टीम मीटिंग होती है, जो उनको राय दी जाती है, जो उनको कहा जाता है, उस पर इंप्लीमेंट किया जा रहा है। विकेट की परवाह नहीं की जा रही, एक आउट हो रहा है तो भी दूसरा आके चौके छक्के मार रहा है, दूसरा आउट हो रहा है, अगला तेज से रन बना रहा है। तो ये जो टीम मैनेजमेंट ने जो सोचा है उसको फलीभूत कर रहे हैं जमीनी उस पे, जमीनी स्तर पे।
जमीनी स्तर पर फलीभूत कर रहे हैं टीम मैनेजमेंट ने जो सोचा है। मेरे साथ बहुत जल्दी मनोज जोशी जी भी मेरे साथ जुड़ने वाले हैं हमारे स्पोर्ट्स एडिटर के तौर पर। रोहित का पिछले मैच में देखा था जब ऋषभ पंत से एक कैच छूट गया था, जब उम्मीद थी कि उस वक्त एक ब्रेक थ्रू मिलेगा, तो रोहित आपा खोते हुए दिखाई पड़े थे। क्या आपको लगता है कि पिछले कुछ दिनों में भारतीय टीम जिस तरीके से खेल रही है, इस नॉकआउट स्टेज में आने पर कैप्टन आपा खोते हुए भी दिख सकते हैं?
देखिए, ये एक ह्यूमन बीइंग है, नेचर है कि अगर वो भी, रोहित भी इंसान है और किसी से गलती हुई तो उनको गुस्सा आया। ये पार्ट ऑफ कैप्टनशिप है, क्योंकि लीडर एक ऐसा होता है जो पूरी टीम को लेके चलता है। वो अपना देखो सौ नहीं देखा उसने, वो सौ बना सकता था, लेकिन उसने टीम को तरजीह दी और मारते चले गए। और वो किसके लिए कर रहे हैं? वो भारतीय टीम के लिए कर रहे हैं। और ये पंत को भी मालूम है, और पंत से गलती हुई, चाहे वो जाने अनजाने कैसे भी हुई, तो ऐसे में अगर डांट दिया सीनियर प्लेयर ने तो कोई बड़ी बात नहीं है। ऐसे बड़े उदाहरण हैं, लेकिन उनको आपा नहीं खोना चाहिए। अगले मैच में, अच्छे मैच में मैं ये उनको एक हिदायत दूंगा।
दूर रहते हैं, पिच के बीच में नहीं उतरते, लेकिन पिच और खेल को कहीं ज्यादा बेहतर तरीके से समझते हैं। मनोज जोशी जी हमारे बीच में इस वक्त आ गए हैं। मनोज जी, बारिश का मौसम है, क्या उम्मीद करें कि ये बारिश केवल भारत में होगी और जहां पर भारत और भारत का मैच होने वाला है इंग्लैंड के साथ, वहां पर चौके छक्कों की बारिश होगी?
बिल्कुल, मैं तो चाहूँगा चौके चक्कों की बारिश हो, क्योंकि फाइनल में पहुंचना, खिताब जीतना बड़ी बात होती है, लेकिन चैंपियन की तरह भारतीय टीम खेल रही है तो चैंपियन वाले अंदाज में ही पहुंचे और बारिश की बदौलत ना पहुंचे। आ, अच्छा लगेगा, क्योंकि इंग्लैंड से हम बहुत बेहतर हैं। आप ये मत भूलिए कि एडिलेड में ठीक है हम लोग 10 विकेट से हारे, लेकिन उसके बाद से हमारा इकहत्तर फीसदी हमने मैच जीते हैं टी ट्वेंटी क्रिकेट के। लेकिन वहीं अगर इनकी बात करेंगे इंग्लैंड की, 50 परसेंट उन्होंने मैच जीते हैं। पावर प्ले का खेल भारत का बहुत शानदार रहा है और, और तो और जिस तरह से जो सुपर आठ के मुकाबले हुए, सुपर आठ में भारत ने सबसे ज़्यादा रन बनाए, सबसे ज़्यादा चौके लगाए, सबसे ज़्यादा छक्के लगाए, सबसे ज़्यादा स्ट्राइक रेट सबसे अच्छा भारत का था, एवरेज भारत का सबसे अच्छा था। तो ये मेरे ख्याल से सारी चीज़ें चैंपियन बनने के लिए काफ़ी हैं। यही कुछ वनडे में भी हुआ था, वनडे के वर्ल्ड कप में जब हम लगातार अपराजित हमारा अभियान जारी था और आज तक कोई भी टीम नहीं हुई है दुनिया की जो टी ट्वेंटी क्रिकेट में बिना कोई मैच हारे खिताब जीत गई हो। ये, लेकिन ये काम भारत ने किया था चैंपियंस ट्रॉफी में 2013 में, तो अब बारी है टी20 world cup में उसी करिश्मे को दोहराने की।
हम्म आप जब बात करते हैं मनोज जी, उम्मीदें बहुत बढ़ जाती हैं, लगता है कि सारी चीज़ें बहुत अच्छी हैं, लेकिन फिर वर्ल्ड कप भारत में हुआ वर्ल्ड कप याद आता है और फिर दिल थोड़ा सा मायूस हो जाता है। लेकिन इसको अलग रखते हुए मैदान किस तरीके का बिहेव कर सकता है, मैं ये जानना चाहता हूं। क्या मैदान को देखते हुए, क्या इस फोरकास्ट की कंडीशन को देखते हुए खेल, टॉस, ये सारी चीजें क्या एक नए सिरे से सोची जा रही होंगी?
बिल्कुल नए सिरे से नया मैच होता है, नया अध्याय लिखा जाता है, पुरानी बातों का कोई मतलब नहीं रह जाता। यही बात rohit sharma अक्सर जोर देते हैं और बार-बार वो जो संवाददाताओं के इस सवाल को बिल्कुल खारिज करते हैं कि कृपया करके आप पुरानी बातें मत दोहराइए, 10 विकेट से हम हारे वो अब अतीत का पन्ना बन चुका है। रही बात विकेट की आपने कही तो यहाँ स्पिनर्स के लिए काफ़ी मदद है और यहाँ rohit sharma से यह भी सवाल किया गया था कि क्या भारत जो है अब चहल को भी उतार देगा एक साथ एक फास्ट बॉलर को कम करके, तो उन्होंने कहा हमारे पास फास्ट बॉलर भी बहुत थे, तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम सबको ही एक साथ उतार दें। तो विकेट स्पिन फ्रेंडली है, इसमें कोई दो राय नहीं। और टॉस जीतकर अगर इंडिया पहले बैटिंग करता है, वैसे तो बैटिंग और बॉलिंग में बहुत ज़्यादा इस पिच पर ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, लेकिन इंडिया का इतिहास कुछ ऐसा रहा इस T20worldcup में कि जितने मैच हमने पहले बल्लेबाजी करते हुए बड़ा स्कोर जब हम बड़ा टांग देते हैं तो उसके बाद हमारे बॉलर्स उस स्कोर का बहुत बखूबी बचाव करते हैं, क्योंकि हमारी बॉलिंग लाइनअप बहुत शानदार है। और उसमें आप अगर देखें तो 5 में से 4 बॉलर इस वक्त अपनी पीक पर हैं। एक जडेजा अगर थोड़ा सा और ठीक-ठाक बॉलिंग करें तो मुझे लगता है कि फिर तो चैंपियन वाला हमारा अंदाज होगा, लेकिन जितने भी हम रन बनाएंगे, पहले रन बनाएंगे, उतना भारत के लिए अच्छा रहेगा।
जितने हम रन बनाएंगे, पहले रन बनाएंगे, उतना भारत के लिए अच्छा होगा। शशि काला जी, आपको भी लगता है कि इस मैच में भारत को बल्ला पहले हाथ अपने अपने हाथ में लेना चाहिए और टारगेट देना चाहिए इंग्लैंड को?
देखिए, मैं तो यही राय दूंगा कि ये टॉस जीते तो बैटिंग पहले करें, लेकिन हमें तैयार रहना पड़ेगा। अगर इंग्लैंड ने टॉस जीता, अगर उन्होंने बैटिंग ले ली पहले, तो उसके लिए भी हमें चेज करना भी, चेज हम अच्छा कर रहे हैं। हमारे पास विराट कोहली है जो वर्ल्ड का one of the best chaser है, चेजर मास्टर है। साथ ही साथ सारी बैटिंग छठे नंबर तक बैटिंग हमारी बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग है और सारे लंबे लंबे हिट मारने में महारत सबको हासिल हुई है। तो मैं यही राय दूंगा, पहले बैटिंग आती है, अगर टॉस जीते हैं पहले बैटिंग लीजिए, लेकिन अगर टॉस एक परसेंट हार भी गए तो मैच जीतना जरूरी है, इसलिए चेज भी अच्छे से करना है और उनको कम से कम रन पे रोकना है। मैं बार-बार कह रहा हूं कि लंबे ग्राउंड है, छोटे ग्राउंड नहीं है ये, ये छोटा ग्राउंड नहीं है गयाना का, बड़ा ग्राउंड है और लगभग सत्तर पिछहत्तर अस्सी मीटर तक कहीं बाउंड्री, कहीं एरिया से उनकी बाउंड्री है, तो उसमें हमारे स्पिनर काफी कारगर होंगे। जैसा कि कहा गया, मेरा अपना मानना है कि इस मैच में जो हमने बाहर बिठाया हुआ प्लेयर हमारा Right arm leg spinner Chahal को चांस देना चाहिए, ये मेरा व्यक्तिगत मामला है।
हम्म।
अब वो किसको बाहर करना है ये तो कप्तान और की रणनीति होगी या कोच की रणनीति होगी। मैं, मेरा ऐसा मानना है जैसे उनकी बैटिंग लाइनअप बहुत अच्छी है, उसको भेजने के लिए स्पिन ट्रैक होगा तो कुलदीप और चहल की जोड़ी धूम मचा सकती है, मेरा ऐसा मानना है।
मनोज जी, आपको भी लगता है कुलदीप और चहल की जोड़ी धूम मचा सकती है? और दूसरी बात ये, जो संकेत भारतीय ड्रेसिंग रूम से निकलकर सामने आ रहे हैं कि विनिंग कॉम्बिनेशन के साथ कोई छेड़छाड़ नहीं करनी, तो आ, आप क्या किस तरीके से देख रहे हैं इसे?
देखिए, आपने जो कहा वो बड़ा व्यवहारिक पक्ष है और जो शशि काला जी ने कहा वो बहुत आदर्शवादी सोच है। आइडियली तो बिल्कुल चहल होने चाहिए और वो यहाँ पर तूफान मचा सकते थे, लेकिन अब वही है किसकी जगह पर, सवाल है कि वो जडेजा की जगह पर ही उनकी टीम में जगह बनती है। क्या एक और पेसर भारत कम करेगा, क्योंकि पहले सिराज कम नहीं खेल रहे हैं। तो वैसे rohit sharma और राहुल द्रविड़ की शुरू से ये स्ट्रेटजी रहती है कि अगर भारत जीत रहा है, लगातार जीत रहा है, तो ज़्यादा वो कॉम्बिनेशन के साथ ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करते। और इस वर्ल्ड कप में भी सिर्फ एक ही बदलाव उन्होंने किया जो कुलदीप यादव को लाए और वही तुरूप का इक्का साबित हुए। देखिए, आप तीन मैचों में उन्होंने कमाल का प्रदर्शन किया और ऑस्ट्रेलिया जो भारत पर चढ़कर खेल रहा था, 12 ओवर में 125 रन बना चुका था और 13वें ओवर में अक्षर पटेल आते हैं, आकर दबाव बनाते हैं, 14वें ओवर में आकर कुलदीप यादव विकेट चटका लेते हैं और फिर अक्षर पटेल विकेट चटकाते हैं। 17वें ओवर में आकर जो है ट्रेविस हेड का विकेट, बहुमूल्य विकेट जो है बुमराह चटकाते हैं। तो ये जो कॉम्बिनेशन 3-4 खिलाड़ियों का है वो गेंदबाजी में कमाल का है। मैं कहूँगा कि इसके साथ तो छेड़छाड़ नहीं होनी चाहिए, लेकिन हाँ, आइडियली जो वो कह रहे हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं कि इस वक्त अगर चहल होते, लेकिन अब यही है कि बल्लेबाजी के साथ थोड़ा सा समझौता करना पड़ेगा। हम नंबर 8 तक बल्लेबाजी चाहते हैं जो किसी के पास नहीं है।
हम्म।
नंबर 7 तक बल्लेबाजी तो बहुत सारी टीमों के पास है, लेकिन हमारे पास नंबर 8 तक बल्लेबाजी है, तो इसलिए उस कॉम्बिनेशन के साथ मुझे थोड़ी गुंजाइश कम लगती है छेड़छाड़ करने की।
शशि काली जी, बहुत सारे एक्सपर्ट्स को मैं इन, मैं इस मैचों के दौरान लगातार सुन रहा था और उसमें कई सारे एक्सपर्ट एक लाइन पर आकर एक मत होते हुए दिखाई पड़े। उन्होंने बुमराह को तो किनारे कर दिया उस चीज से, लेकिन फिर भी उन्होंने कहा कि भारत का जो बॉलिंग अटैक है वो यॉर्कर को इस्तेमाल नहीं करता, जबकि यॉर्कर को इस्तेमाल करके कम से कम टीम दूसरी टीम को पैनिक में लाया जा सकता है। ऐसा क्यों कि भारत यॉर्कर का कम इस्तेमाल करता है?
ऐसा नहीं है कि भारत यॉर्कर का इस्तेमाल नहीं करता, हमारे बॉलर्स यॉर्कर फेंकते हैं, लेकिन अगर आपको विकेट ऐसी लग रही है कि विकेट लग रही है कि आपको शॉर्ट ऑफ गुड लेंथ पे या गुड लेंथ पे अच्छी आपको स्पीड मिल रही है, अच्छा उस पे आपको बाउंस मिल रहा है और कई जगह वेरिएबल है, मतलब अनइवन बाउंस भी आ रहा है। आज का मैच देख लीजिए आप, जो अफगानिस्तान हारा है वन साइडेड, उसमें आप कोई बॉल तो नीचे रह रही थी, कोई बॉल एकदम अप आ रही थी। कल मैं जोशी जी से बात कर रहा था, ये यही बात कर रहा था कि आईसीसी का टूर्नामेंट है, इसमें विकेटें बहुत ही अच्छे स्तर की होनी चाहिए।
हम्म।
ऐसा नहीं कि अनप्रिपेयर्ड विकेट हो या प्रॉपर विकेट रोल नहीं किया हुआ है, पूरे अच्छे से तैयार नहीं विकेट, उस पर आप इतने बड़े मैच करा रहे हैं, ये अच्छी बात नहीं है। अफगानिस्तान बेशक हारा है आज, लेकिन सबसे बड़ा योगदान पिच का भी रहा है और पिच ने ये रंगत दिखाई है। अगर बोर्ड पे 120 रन होते, 110 रन होते किसी तरह से, तो फिर आप देख लेते अफगानिस्तान भी कितना अच्छा संघर्ष करता है इस मैच में। वो कारण यही रहा है कि विकेट अच्छी होनी चाहिए, इसलिए यॉर्कर का इस्तेमाल इसलिए भी नहीं कर रहे। कई बार देख रहा हूं कि जब यॉर्कर ट्राई कर रहे हैं, हवा चल रही है, तो कई बार फुल टॉस पड़ रही है और वो फुल टॉस बाउंड्री के बाहर ही जा रही है।
हम्म।
तो जब आप बॉलर यॉर्कर ट्राई करता है तो उसके लिए कई बार खामियाजा भी भुगतना पड़ता है।
हम्म क्योंकि
हाँ, उसको स्लोअर वन यूज करनी चाहिए, वो उसका इस्तेमाल बहुत जरूरी है।
क्योंकि सी सी शोर है, समुद्री किना, किनारा है, ब्रीज बहुत ब्रीज बहुत तेज चलती है और इससे भी टकराना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर बॉलिंग जिस जिस तरफ बॉल की जा रही है, अगर हवा उसी डायरेक्शन में है तब तो बहुत फ़ायदा मिलता है, लेकिन अगर हवा उल्टी है तो दिक्कत होती है। खैर मनोज सर, एक तमगा, एक नाम जो साउथ अफ्रीका की पहचान बन गया है, चोकर्स, क्या आपको लगता है ये आज चोक कर जाएंगे या फिर आज इस तमगे को ये निकाल फेंकेंगे?
देखिए, अभी तक तो सेमीफाइनल से आगे ना बढ़ पाना उनकी सबसे बड़ी परेशानी थी और वो लगातार चोक चोक होते जा रहे थे, चोकर का टैग उनको मिल गया, लेकिन इस बार वो फाइनल तक पहुंचे हैं और जिस तरह की उनकी गेंदबाजी रही, ठीक है, शशि काला जी ने बहुत सही बात कही कि जो पिच का मिजाज था उसका बहुत बड़ा हाथ था, लेकिन अब वही है कि छप्पन रन पर अगर टीम आउट हो जाती है तो ये जो है पिच का मैं बहुत बड़ा दोष मानूंगा। अफगानिस्तान इतनी कमज़ोर टीम नहीं है, क्योंकि जिस तरह उसने सारे इतिहास का एक नया पन्ना लिखा है इस बार, जिस तरह का उनका टॉप ऑर्डर है, कमाल का है, जो दो तो सेंचुरी पार्टनरशिप उन्होंने की है गुरबाज ने और जादरान ने, तो मुझे लगता है कि यहाँ थोड़ा सा आ, हमें आ, पिच के साथ साथ आ, अपनी स्ट्रेटजी बदलने की ज़रूरत है और वो हमने बदली भी है। अगर आप जसप्रीत बुमराह को देखें, उनको ज़्यादातर विकेट सुपर एट में स्लोअर बॉल पर मिले हैं, जो स्लोअर बॉल पर ही उन्होंने ट्रेविस हेड का विकेट लिया और जिस तरह से उनकी जो ऑफ कटर गेंदें हैं, जो खासकर जो दूसरे स्पेल में जब वो गेंदबाजी करने आते हैं तो वो बहुत निर्णायक साबित हो रही हैं। जब आपको प्लान बी पर विकेट मिल रहे हैं तो फिर प्लान ए पर यॉर्कर करने की ज़रूरत क्या है? क्योंकि आपने जैसा भी कुछ कुछ समय पहले पूछा शशि काला जी से कि बार्टमैन जिस तरह से यॉर्कर हमारी ज़्यादा नहीं हो पा रही, बार्टमैन बहुत उम्दा प्लेयर इस बार रहे हैं, खोज रहे हैं साउथ अफ्रीका की। पांच यॉर्कर कराने के प्रयास में पांच फुलटॉस गेंदें उन्होंने फेंकी, टीम से जगह उनके अपनी गंवानी पड़ी।
हम्म
तो इस तरह की जल्दबाजी या इस तरह की हड़बड़ाहट से कहीं अच्छा है कि आप अपने प्लान पर रहें। अगर एक प्लान नहीं रहता तो दूसरे प्लान पर आएं और भारत के ए और बी प्लान दोनों मुकम्मल हैं।
ए और बी बी प्लान के साथ भारत तैयार है, लेकिन मैं ए प्लान की बात से ही आपसे भी शुरुआत करूंगा, शशि जी के पास भी जाऊंगा। अगर आपको देख आप देखते हैं इस मैच को, अगर आप देख रहे होते तो प्लान ए के मुताबिक बैटिंग अगर आपको चुननी पड़ती सबसे पहले तो आपका कौन सा कॉम्बिनेशन शुरुआत करता, वही जो अभी कर रहा है या उसमें कुछ फेरबदल करते, क्योंकि अब तक विराट कोहली असर नहीं छोड़ पाए हैं। मनोज सर।
सवाल मुझ सवाल मुझसे है?
जी
हाँ, विराट और रोहित, देखिए हमारी सबसे अच्छी जो खूबी है, हमारी जो सबसे बड़ी खासियत है, हम एक कोई भी प्लान को पकड़ते हैं तो उस पर स्ट्रिक्ट रहते हैं। इतनी जल्दी हम लोग, जैसे होता है छोटा बच्चा गोद में छनकना उधर बसता है तो उधर देखने लग जाता है, इधर बसता है तो इधर देखने लग जाता है, अपने प्लान सब धराशायी हो जाते हैं, जैसे आप पाकिस्तान टीम में देखते हैं, कई अन्य टीमों में देखते हैं, लेकिन भारत स्ट्रिक्ट रहता है अपने प्लान पर, जो बहुत अच्छी बात है। और कई बार हमने आईपीएल में भी देखा, इंडियन टीम में भी देखा, जिस खिलाड़ी पर आपने भरोसा किया उसी ने आपको बड़े मैच का जो बड़ा खिलाड़ी है आपको मैच वो जितवाता है। जैसे चेन्नई सुपर किंग्स में मुझे याद है एक बार एक मौके पर शेन वाटसन बिल्कुल चल नहीं पा रहे थे और उनको धोनी ने उनको भरोसा रखा और आखिरकार फाइनल में उन्होंने सेंचुरी बनाकर अपने इरादे जाहिर कर दिए। तो कोई बड़ी बात नहीं कि विराट कोहली यहाँ कुछ ऐसा अद्भुत कर जाएं जो अभी तक देखने को नहीं मिला है।
कहते हैं ना क्रिकेट अनिश्चितताओं का खेल है और इसमें अनिश्चितताएं निश्चित होती हैं। मैं इसको इस बात को लगातार कह रहा था। शशि काला जी भी मेरे साथ जुड़े हुए हैं। शशि काला जी, आज भारत के परफॉर्मेंस को लेकर आपको क्या लगता है, क्या भारत जो पिछला मैच भारत ने था देखा, उसमें भारत की जो पार्टनरशिप थी वो लगातार कंसिस्टेंट थी, हर पार्टनरशिप रन बना रही थी, ऐसा नहीं हो रहा था कि एक विकेट गिर गया तो दूसरी पार्टनरशिप के रन कम हो गए, हर पार्टनरशिप का योगदान करीब करीब बराबर था। क्या यही तरीका भारत को अगर बैटिंग शुरू करते हैं तो बड़ा स्कोर करने में मदद करेगा?
जनाब, मैंने पिछले मैच में इससे पूर्व भी आपको कहा था कि एक तीनों तीन बल्लेबाज हैं हमारे, rohit sharma, विराट कोहली और पंत। इन तीनों में से एक बल्लेबाज को, क्योंकि तीनों ऊपर से खेल ऊपर बैटिंग कर रहे हैं, तीनों में से एक बल्लेबाज को लंबा खेलना होगा और जब लंबा खेलेगा तो पार्टनरशिप निश्चित रूप पे किसी ना किसी के साथ होगी। सूर्य कुमार बहुत अच्छी फॉर्म में है, हमारे पांड्या बहुत अच्छी फॉर्म में है और नीचे जब जरूरत पड़ती है हमारे मिडिल ऑर्डर को या लोअर मिडिल ऑर्डर को तो वो भी अपना दिखा चुके हैं। चाहे वो अक्षर पटेल ने एक संक्षिप्त और बहुत अच्छी पारी खेली, एक हमारे लेफ्ट हैंड बैट्समैन है मिडिल ऑर्डर में, उनका नाम मुझे अभी याद नहीं आ रहा, तो उन्होंने भी बड़ी अच्छी बैटिंग की है पिछले मैच में। तो उनको रखा इसलिए कि स्पिनर को खत्म करने के लिए। तो जब स्पिनर जी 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 शिवम दुबे, शिवम दुबे को इन्होंने पूरा चांस दिया।
शिवम दुबे के लिए आप शायद कह रहे हैं, शिवम दुबे जिनका नाम आप भूल रहे हैं। जी
मुझे याद आती है अनिल कुंबले जी की बात कि मैं कोई परिवर्तन नहीं करूंगा, आप खेलो वीरू। तो वीरू ने वो प्रदर्शन करके दिखा दिया था, क्योंकि अगर आप प्लेयर के ऊपर कॉन्फिडेंस दिखाते हैं तो वो प्लेयर आपको करके देगा। अगर पहले ही उस पर तलवार लटकी रहेगी कि अगले मैच में तू बाहर है, तो ये नहीं होना चाहिए।
जी। तलवार
और ये बहुत अच्छा किया द्रविड़ ने, पूरा मौका दिया शिवम दुबे को और शिवम दुबे ने प्रूव किया।
तलवार की धार अक्सर फैसले और एग्जीक्यूशन में बहुत समस्याएं पैदा करती है, लेकिन हम सभी जो क्रिकेट फैंस हैं आज वाकई तलवार की धार पर ही हैं। शाम आठ बजे मैच देखने के लिए पूरा भारत जुटेगा और सभी देखना चाहेंगे कि आज भारत की टीम किस तरीके से आतिशबाजी करती है चौके छक्कों की। शशि जी आपका, मनोज सर आपका, दोनों का ही जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ। फिलहाल रुख कर रहे हैं एक छोटे से ब्रेक का, जल्द हाजिर होते हैं।